इंडियन टीवी न्यूज देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटफर्क प्रियास किया जा रहा है आसपास के जंगल में बाघिन के होने का अंदेशा जताय जा रहा है हलांके 96 दोरान वन अमल को तालाब के पास बाघिन के पग मार किया अन्य कोई निशान नहीं मिले है अधिकारियों का कहना है कि यदे गुरवार सुभा तक बिच्छरे शावक की बागिनमा नहीं मिलती है तब शावक को कानहा या वन बिहार भीजने पर अंतिम नर्ने लिया जाएगा पेंच टाइगर रिजर्व के डारेक्टर देवाजे प्रशाद ने बताया कि रुखड बफर वन परिशेत्र अधिकारी शुभम बडोनियों को मोबाइल पर सोचना मिले की रजोला बेट के रजस्व गाउं शाखा देही में ग्रामिनों ने तालाब के पास एक बाग शावक को देखा है दोपहर करीब धाय बजे वन परिखशेत्र अधिकारी रुखडवा वन अमले ने मौके पर पहुंचकर इस्थल का निरक्षन किया बाग शावक तालाब के पास आई पोमिया की जाडियों में मौजूद होने पर दोपहर करीब साड़ी तीन बजे पेंच टाइगर रिजर्व के उपसंचालक रजनीश असिंग पेंच मोगली अभ्यारन अधिक्षक आश्षिश पांडी वन्य प्राणी चिकित सक अखलेश मिश्रा को इसके सूशना दी गई ग्रामणों के भीड एकत्रेत होने के संभावना के मद्दे नजर कानून व्यवस्था बनाए रखने पुलिस वा राज्यस्व आमले को मौके पर बुलाया गया वन परिशेत्र अधिकारी रुखर के नित्रत्व में दल गठित कर तालाप के आसपास पूरे इलाके में सगंता से सर्चिंग के गई किन्तो कहीं भी अन्य किसी वयस्क बाग बागिन के पगमार्क या अन्य कोई साक्ष्य नहीं मिले वन अमले पूरी रात अशेत्र में निगरानी करने में लगा रहा तालाप के आसपास कैमरा ट्राप लगा कर सुबह तक बागिन के लोटने की प्रतिक्षा करने का नरने लिया गया सुभा कैमरा ट्रैप में अन्य वयस्क बाग अधवा बागिन दिखाई नहीं दिया जबके बाक्षाव के मौजूदगी ज़ाडियों के बीच पाई गई बाग शावक के सुरक्षा के मद्दे नजर सुभा पांच बजे तक वन्य प्राणे चुकित्सक की मौजूदगी में वन अमले ने बचाओ अभियान प्रारम किया अधिकारियों की मौझूद्गी में वन्य प्राणे चुकित्सक ने बागशावक को बिना निश्चेत किये जाल के सहायता से स्वस्थ अवस्था में पिंज्रे में कैथ किया बागशावक पूरी तरह सुरक्षित है जुसे बागिन से मिलाने का प्रियास किया जा रहा है